हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए CircleLongGown लेकर आए हैं। इसे बनाने के लिए हमने टू फैब्रिक ली हैं, एक प्लेन फैब्रिक, दूसरी प्रिंटेड फैब्रिक। प्लेन फैब्रिक हमने फोर एंड हाफ मीटर ली है और प्रिंटेड फैब्रिक हमने वन एंड हाफ मीटर ली है। टॉप पीस की कटिंग हम प्लेन फैब्रिक में से करेंगे, तो प्रिंटेड फैब्रिक को हमें एक तरफ रखना है और प्लेन फैब्रिक को हम फोर लेयर में फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे हमने फैब्रिक को एक बार फोल्ड किया है, फैब्रिक को हमने अर्ज की तरफ से फोल्ड किया है और दोबारा से हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे हमने फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड किया है। ये फैब्रिक की खुली साइड है इधर की और दूसरी साइड बंद है। और सबसे पहले हम लेंथ लेंगे। टॉप पीस हम फोर्टीन इंच का तैयार करेंगे, चौदह इंच का। तो हम लेंथ ले रहे हैं पंद्रह इंच, फिफ्टीन इंच। तो फिफ्टीन इंच पे हमें मार्क करके लाइन ड्रॉ करनी है और ये पीस हमारा चौदह इंच का तैयार होगा। अब यहाँ से आप फैब्रिक को कट कर लें और यदि आप बेबी गाउन बना रही हैं तो टॉप पीस की लेंथ आपको कम रखनी पड़ेगी। तो यहाँ पे हमने टॉप पीस के लिए फैब्रिक को कट कर लिया है। वन साइड की तरफ हम इंची टेप को रखेंगे और शोल्डर हम सिक्स इंच लेंगे। तो यहाँ पे हमें सिक्स इंच पे मार्क करना है। आर्म होल्स की लेंथ हम सेवन इंच रखेंगे। सेवन इंच तक लाइन ड्रॉ करेंगे और इस लाइन को हमें खुली साइड की तरफ ड्रॉ करना है ऐसे। और अब हमें चौड़ाई का फोर्थ भाग लेना है। चौड़ाई है थर्टी फोर इंच, फोर्थ हुआ eight and half inch. Half inch fabric हम अधिक ऐड करते हैं तो यहाँ पे हम नाइन इंच पर मार्क करेंगे और वन इंच फैब्रिक यहाँ पे मार्जिन के लिए ऐड कर रहे हैं। अब हम कमर की ड्राफ्टिंग करेंगे। कमर साइज है थर्टी इंच, फोर्थ हुआ seven and half inch, half inch अधिक फैब्रिक ऐड करेंगे। यहाँ पे हम एट इंच पे मार्क करेंगे। वन इंच फैब्रिक यहाँ भी हमने मार्जिन के लिए ऐड की है और हम अब हमें लाइन ड्रॉ करनी है। और आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग जो भी लेंथ हो इसके सेंटर पे मार्क करें और इस कोने पर वन एंड हाफ इंच तक तिरछी लाइन ड्रॉ करें और गोलाई कर लें। ये बैक आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग होती है। फ्रंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग के लिए जो मार्क सेंटर पे किया है यहाँ पे हाफ इंच की दूरी पर मार्क करेंगे और फिर हमें ऐसे गोलाई करनी है। इस लाइन से हाफ इंच की दूरी पर हम दूसरी लाइन ड्रॉ करेंगे। ये फ्रंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग है।
अब वन साइड की तरफ इंची टेप को रखेंगे और गले की चौड़ाई टू एंड हाफ इंच रखेंगे। टू एंड हाफ इंच पे मार्क करेंगे। गले की लेंथ हम सेवन इंच लेंगे। सेवन इंच तक लाइन ड्रॉ करनी है और आप ऐसे बॉक्स बना लें और यहाँ पे हम वन इंच पर गोलाई करेंगे। बैक और फ्रंट गले हम बराबर रख रहे हैं तो साथ में ही हमने ड्राफ्टिंग कर ली है और यदि आप बैक गला डीप पहनना चाहती हैं अलग से ड्राफ्टिंग कर सकती हैं। शोल्डर हम हाफ इंच डाउन करेंगे तो यहाँ पे हमें हाफ इंच मार्क करेंगे और तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे। तो टॉप पीस की ड्राफ्टिंग कंप्लीट हो गई है। अब आप कटिंग कर लें। दोनों गले आप साथ में ही कट कर लें क्योंकि हम बैक और फ्रंट गले बराबर रख रहे हैं। फिर शोल्डर की तरफ से कटिंग कर लें, फिर बैक आर्म होल्स की और फिर साइड से कट कर लें। इसके बाद एक पीस को आप अलग कर लें जो बैक पीस रहेगा। फ्रंट पीस को अच्छे से फोल्ड करना है और आप फ्रंट आर्म होल्स की कटिंग कर लें। तो यहाँ पे हमने टॉप पीस की कटिंग कंप्लीट कर ली है। एक बार हम आपको रख के दिखा रहे हैं। सेम ऐसे टू पीस आप और कट कर लें लाइनिंग के लिए। तो यहाँ पे टॉप पीस की कटिंग कंप्लीट हो गई है। अब हम आपको सर्कल की कटिंग करना बताएंगे। टॉप पीस को अलग रखना है और सर्कल के लिए हमें फैब्रिक लेनी है। ये हमारी फोर मीटर फैब्रिक है। फोर मीटर फैब्रिक के हमने टू पीस कर लिए हैं। तो टू मीटर को हमने एक बार फोल्ड किया, फिर टू मीटर को हमने एक बार फोल्ड किया है। इस तरह से हमने फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। ये टू पीस है, दोनों ही पीस हमने एक एक बार फोल्ड कर लिए हैं। ये फैब्रिक हमने चौड़ाई में फोल्ड की है। ये फैब्रिक की बंद साइड है, देख लीजिए इधर की साइड बंद साइड है और ये खुली साइड है। यहाँ पे हम गाउन के स्कर्ट पीस को सर्कल में कट कर रहे हैं। इस बात का आप ध्यान रखें, हम इसे अम्ब्रेला कट में कट नहीं कर रहे हैं। सर्कल की ड्राफ्टिंग अलग से की जाती है। टॉप पीस के अकॉर्डिंग हम सर्कल की ड्राफ्टिंग करेंगे। कमर की ड्राफ्टिंग हमने एट इंच पर की थी, तो बत्तीस साइज के अकॉर्डिंग, थर्टी टू साइज़ के अकॉर्डिंग हम सर्कल की ड्राफ्टिंग करेंगे। तो कोने पर हम इंची टेप को रखेंगे और थर्टी टू का हमें आठवां भाग लेना है। एट से डिवाइड करेंगे तो वो आया फोर इंच। तो यहाँ पे हम बत्तीस का आठवां भाग रखेंगे फोर इंच। तो कोने पर हम इंची टेप को रखेंगे, फोर इंच पर हमें एक सर्कल ड्रॉ करना है। तो ऐसे आप एक सर्कल ड्रॉ कर लें। यदि हम ये ड्राफ्टिंग अम्ब्रेला कट में कट करते तो यहाँ पे हम कमर का फोर्थ भाग लेते। हम सर्कल में कट कर रहे हैं इसलिए हम आठवां भाग ले रहे हैं। इस बात का आप ध्यान रखें। तो यहाँ पे हमने फोर इंच पर ऐसे ड्राफ्टिंग की है। मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। कोने पर इंची टेप को रखते हुए मैंने ऐसे फोर इंच का एक सर्कल ड्रॉ किया है। यहाँ पे हमें कमर का आठवां भाग लेना होता है जब हम सर्कल में ड्राफ्टिंग करते हैं।
तो ये हम long gown बना रहे हैं तो हमारी फैब्रिक फोल्ड है तो एक तरफ की खुली साइड है, एक तरफ की बंद साइड है। तो साइड में फैब्रिक सिलाई में जाएगी तो एक इंच की दूरी पर हम दूसरी लाइन ड्रॉ करेंगे ताकि फैब्रिक अधिक आ सके और हम सिलाई के लिए भी मार्जिन बच सके। ये तो फिक्स लाइन हो गई और सेकंड लाइन हमने इसलिए ड्रॉ की है ताकि मार्जिन के लिए फैब्रिक बचे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने जो दूसरी लाइन ड्रॉ की है वो हमने फाइव इंच की दूरी पर ड्रॉ की है। और अब हम लेंथ रखेंगे तो सेकंड लाइन से हमें लेंथ लेनी है। ये सर्कल हम तैयार करेंगे थर्टी फोर इंच का, तो हम लेंथ लेंगे थर्टी फाइव इंच। ये सर्कल हम चौंतीस इंच का तैयार करेंगे तो लेंथ हम इसकी पैंतीस इंच ले रहे हैं। और इस घेर में हम सिक्स इंच की प्रिंटेड फैब्रिक की फैब्रिक ऐड करेंगे। स्कर्ट की जो लेंथ रहेगी वो फोर्टी इंच रहेगी। अब कोने पर इंची टेप को रखें और देखें कि जो मार्क हमने थर्टी फाइव इंच पर किया है वो कितना है। तो ये फोर्टी इंच पर आ रहा है क्योंकि फाइव इंच ऊपर है। तो ऐसे कोने पर इंची टेप को रखते हुए हम फोर्टी इंच का सर्कल ड्रॉ करेंगे। ध्यान रखें इस सर्कल को आप अच्छे से ड्रॉ करें। कोने पर इंची टेप को रखते हुए चालीस इंच का हमें ये सर्कल ड्रॉ करना है। यदि ये ऊंचा नीचा हो गया तो पूरे घेर की जो फैब्रिक है वो ख़राब हो जाएगी, अच्छे से बन के नहीं आएगी। सर्कल को आप अच्छे से ड्रॉ कर लें। तो यहाँ पे हमने ये सर्कल ड्रॉ कर लिया है। फाइव इंच हम इसे ऊपर से कट कर देंगे सेकंड लाइन से, ठीक है। और फिर आप इसे बॉटम पार्ट की तरफ से कट कर लें यहाँ से। तो जो हमारा ये सर्कल है ये हमारा पैंतीस इंच का कट हुआ है और सिल के तैयार ये चौंतीस इंच का होगा। तो यहाँ पे हमने ये सर्कल कट कर लिया है। सर्कल के ये टू पीस हैं, मैं रख के दिखा रही हूँ आपको, ये टू पीस हैं। इसका घेर सेवन से एट मीटर होता है। ये एक पीस ये हो गया और दूसरा पीस ये हो गया। और अब हम आपको स्टेप की कटिंग करना बताएंगे। प्रिंटेड फैब्रिक की जो हम इसमें स्टेप ऐड करेंगे वो कट करेंगे। अब हम ये पीस हम एक तरफ रखेंगे और अब हमें प्रिंटेड फैब्रिक लेनी है। प्रिंटेड फैब्रिक को हम एक बार फोल्ड करेंगे अर्ज की तरफ से और यहाँ पे हम मार्क करेंगे एट इंच। तो हमें एट इंच की स्टेप कट करनी है और सिल के तैयारी सिक्स इंच की होंगी। और ये फोल्ड फैब्रिक है तो ये एक मीटर के करीब है।
तो यहाँ पे हमने एट इंच पे मार्क कर लिया है और एक पीस ये वन मीटर है तो आप इसे कट कर लें। ऐसे ही हमें सेवन पीस कट करने हैं सेवन मीटर तक, क्योंकि जो गाउन का घेर है वो सेवन मीटर के लगभग है। तो आप ऐसे सेवन पीस कट कर लें ऐसे रखते हुए फैब्रिक को। और फ्रेंड्स, इसकी कटिंग करना हमने आपको बता दिया है। जल्दी ही हम इसकी सिलाई की वीडियो भी अपलोड करेंगे। यदि फ्रेंड्स आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी किया करें और कमेंट करके भी बताया करें कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।